नमस्ते मित्रो, स्वागत है आपका अपनी यूटुब चनल आरे और दुरी जेनरेटर में मित्रो आज की हमारी वीडियो प्राचीन आरे लोग किस प्रकार के परिधानों का उपियोग करते थे उस समय के परिवेश कला संस्कृति किस प्रकार के थे ये आपको आज इस वीडियो में जाननी को मिलेगा और जो विकास वाद मानने वाले धूर्थ है उन्होंने जो असत्य आक्षेप आरियों की इधियास पर लगाया है और प्राचीन वेधिक सब्विता को अपने ही कपोल कल्पित मन्माने धंग से उस पर दोश लगाया जा रहा है उन्हों सब के आक्षेपों का खंडन करेंगे और सत्य आपको बताएंगे तो मित्रों आज की वीडियो में पनी रहे अंतक और ठीक ठीक इधियास को जानने का प्रयास करिए तो चलिए मित्रों वीडियो आरंब करते हैं तो चलिए मित्रों वीडियो आरंब करते हैं मित्रों वीडियो दर्शन में नवय अध्याय का ये सूत्र देखिए इसमें रिशी ने घट वस्तरादी का उधारन लिया है घट अर्थाद घड़ा और पट यानि वस्तरादी को कहते हैं जो तंतु वो इत्यादी से निर्मित होती है तो इन घट पट वस्तरादी के निर्मान के पूर्व ये नहीं थे ये तंतु रूप में थे समवाई और असमवाई कारण में भी घट पटादी का उधारन दिया जाता है ये स्क्रीन पर आप पड़ सकते हैं आज जो ये पूरा विश्व सिल्ख इत्यादी का वस्तर बनाता है ये हमसे ہी रेशम के कीडे द्वारा रेशम धागा निकालकल जो वस्तर बनता है जिसे रेशमी वस्तर कहते हैं ये यहाँ से ही विद्ध्या पुरे विश्व में गई है कुछ इस प्रकार के कार खाने पहले यूज होते थे, प्राचिन आरिये सीले हुए कपड़े भी पहनते थे और न सीले हुए कपड़े भी पहनते थे, जैसे साड़ी और धोती त्यादी वस्त्र, हमारे यहाँ लिनेन के ड्रेस यानि सन के पौदे से निर्मित वस्त्र, इसे शौम वस्त्र कहते थे, कारपस वस्त्र, ये कौटन क्लोथ के लिए आता है, कोशे वस्त्र यानि सिल्क क्लोथ, रांकव वस्त्र, लेदर या वुलन क्लोथ, जो पशुओं से उनके बालों या रेशों से बनते थे, वो वस्त्र, जैसे वुलन क्लोथ भी आज कहते हैं, तन कि लोगों को वस्त्र पहनने का धंगनी आता था, उन लोगों ने आपको सिखाया, अब कुछ मुर्खों को भी फेमस करना जरूरी है, तो यह इनको भी पढ़ लेते हैं, अब यह क्या आक्षेप लगा रहे हैं, मंगल सूत्र एंड वर्मिलियन अर नौट मेंशने अनिवेर इन सेक्रेट टेक्स्ट, तो हडपा में कौन मना गया, तुम्हारे दादा जी, यह प्रिती रंजन स्वेन क्या कह रही हैं, येस, इस ट्रू, इन इंशन इंडिया, वोमें उस्ट टो कीप दर अपर बॉड़ी कंप्लीटली बैड उफ क्लोथिंग, वोमें वीरिंग जेवल्स, नो कस्टम अफ कवरिंग अपर बॉड़ी विद क्लोथ्स, अब दिखिए यहां पर अभी चावडा जी, अपने इस वी माभारत कालीन था, तो उस सब्वेता में माभारत कालीन वस्तुए क्यों नहीं मिलते, सिंदूर लगाने की प्रथा केवल वैदिक लोगों की है, और बुद के जन्म से पूर्व, विवाहित स्त्रियां सिंदूर लगाती थी, इसके कोई टेक्स्ट्वल एविडन्स है तो दिखाईए, तो मित्रो अब देखिए महाभारत से सिंदूर के प्रमाण, माभारत काल में विवाहित स्त्रियां अपने मांग में सिंदूर लगाती थी, इसके प्रमाण देखिए, आदी पर्व में आस्तिक पर्व एक उपपर्व है, उसका 44 अध्याई ये गीता प्रेसे देखिए, यहां में तो तक्षक नाग जो नागवंश में हुआ एक महाभारत कालीन योद्धा था, जिसने कौरवो के पक्ष से युद किया था, उसके आकाश गमन के संदर्व में महर्श वेद्वयास उसकी उपमा विवाहित स्त्रियों के केशों की बीच में खीची जिसमें सिंदूर भरा जाता है, उससे कर रहे हैं, इसे आप इंगलिश ट्रांसलेशन में देखी बहुत अच्छे से, वही चेप्टर सौती सेड, Hearing the roars of Takshak, the minister all fled, and as they were running away, they saw the king of the snakes, नाग, the wonderful serpent Takshak going away through the sky like a streak with the color of the lotus, नाग, the lotus की बाती लाल रंका, his cursing through the sky looked like the vermilion lion in the middle of the dark masses of a lady's hair, वह वैसा ही दिख पड़ता है, जैसे किसी लेडी के केशो में सिंदूर की रेखा खीची जाती है, तakshak जिस किसी भी यान में उडान भर रहा था, वो यान लाल रंका होगा, इस प्रकर से अन्ने translations में भी आप देख सकते हैं, अब ये पून रूप से सिध हो गया कि हडपा काल माभारत को ही सिध करता है, और जैसा माभारत गरंथ में लिखा है, वैसा ही अर्केलोजी इत्यादी से निकल रहा है, तो जिस प्रकार से प्राचीन काल में महिलाएं अपने केशो की भी सिंदूर लगाया करती थी, उसी प्रकार से आज भी विवाई स्त्रियां अपने केशों के भी सिंदूर लगाती हैं यह यहां सिदो गया अब आगे शाज श्रिंगार में बिंदी को लेते हैं मित्रो बुद्ध से पूर्व ये नौशेरा, मोहिन जोदुडो से प्राप्त इन मूर्तियों के सिर पर देखिए यहां आपको इन टेराकोटा फिगरेंस के माथे पर बिंदी या तिलक का अकार दिखरा होगा प्राचिन गाल से आरे लोग अपने माथे पर उर्द वर रेखा इत्यादी खीचा करते थे जिसे मस्तिशक ठंडी रहे यह आईरवेद में भी आया है यह दिके ग्रियसूत्रों में नाक और माथे के बीच में चंदन का लेप लगाने के लिए कहा गया है उसे ही आज लोग गलत वर्ड में तिलक कहते हैं तिलक शब्द व्याकरन से गलक्त है तिलक यानि तिल से बनीवी वस्तू वास्तों में इस उर्द वरेखा को चंदन का लेप कहना ही उचीत है तिलक शब्द गलत है महरशी द्यानिन ने तिलक शब्द का खंडन करते हुए वेद विरूत मत खंडन में जो लिखा है इस क्रीन पार आप पड़ सकते है तो देखिए पंडित लेकराम जी ने अपनी जीविनी में महरशी द्यानिन का एक संदर बताया है जहां महरशी ने स्वयम अन्ने लोगों को साधारण माथे पर सिंपल सा उर्द वरेका खिचने की आज्या दी है यह आप भी पड़ सकते हैं तो महरशी द्यान ने तिलक का खंडन कभी नहीं किया वैशनव तिलक और त्रीपूंड इत्यादी के सांप्रदाई की तिलक जिसमें फलित इत्यादी जोड़कर उससे मोक्ष उससे फल इत्यादी जो जोड़ते हैं उन सारे पाखंडों का खंडन किया अब देखिए ये कुछ कार्विंग से जहाँ पर आप सेंदुर लगानी की परंपरा स्पश्ट रूप्स देख सकते हैं स्क्रीन पर देखिए अब प्राचीन आरे लोगों के परिधान में आज की भाती बिंदी भी थी इसका प्रमाण देता हूँ यहां इस प्रमाण से आपको बिंदी, साडी, चोली, सब का प्रमाण मिल जाएगा मित्रो मारकंडे पुराण में दुर्गा शब्त सदी स्तोतर है इसमें आप ये सब्तमों अध्यायत पढ़िए यहां माता के वस्त्रों का वर्णन है इसका हिंदी अर्थ देखिए उनके अंग में कसी हुई चोली शोभा पार रही है यहां देखिए चोली का प्रमाण वे लाल रंग की साडी पहने हाथ में शंक मय पातर ली हुए लाल रंग की साडी माता ने पहना था और चोली भी यहां पर सीध हो गया उनके वदन पर मदू का हलका हलका प्रभाव जान पड़ता है और ललाट में बेंदी शोभा दे रही है ललाट में बिंदी भी सिदो गया मारकंडे पुरान को पंदरवी सदी में रचा गया था शाक्तमत बहुत प्राचीन है उन लोगोंने अनेग गरंत बनाए थे उसी को संकलित रूप में वेद व्यास के नाम पर मारकंडे पुरान पंदरवी शताबदी में रचा गया अब नेक्ष देखिए अब देखिए मिद्रो प्राचीन काल में सिलेवे वस्तर भी पहना करते थे और बिना सिलेवे वस्तर भी पहना करते थे आरेवर्थ में इन दोनों प्रकार के वस्तरों का चलन था परन्तु सिलेवे वस्त्रों का पेंदने का चलन वैदिक कर्मकांड इत्यादी में निशेद रूप में माना जाता था वहाँ बिना सिलेवे वस्त्र ही धारन करने पड़ते थे और बहु मातरा में वैदिक लोग बिना सिलेवे वस्त्र ही धारन करते थे जैसे साड़ी धोती वस्तर इत्यादी सिलेवे वस्तरों का प्रमाण आर्केलोजी से हडपा काल में मिलता है प्राचीन काल में भी फैशन कम नहीं था उस काल में भी आज की भाती कुछ इस प्रकार की सिलेवे वस्तर धारन करते थे कुछ लोग अग जिस प्रकार से मोहेंजोदोड़ इत्यादी में जो वैसल्स मिले हैं जिसमें रंग वी रंगे आर्टिस्टिक चित्र बनाए गए हैं इससे यही सीध होता है कि उस समय के लोग आर्ट कला इत्यादी में बहुत सक्षम थे अभी इससे पूर्व के हम उन सारे कलाओं को प बनाना भारत ने सिखाया इन लोगों को नीडल तक बनाना नहीं आता था और यह हमें कह रहे हैं कि आपको सिलने इत्यादी के चीज़े नहीं आती थी जो वामपन थी यहां के सेक्यूलर लोग है जो कहते हैं कि अंग्रेजों ने यहां पर आकर डेवलप्मेंट किया तुम भारता को चुराने और नश्ट भ्रष्ट करने के लिए समस्त प्रयास किये हूँ को उन्होंने हाईवेस बनाई तो उससे अपने मालों को चुडाने के लिए भारत में ओना ने गिलिए, रेल आई तो लूट के लेके जाने के लिए, आज भी आप ब्रिटेन में देख सकते सारी म्यूजियम में चुराए हुए मालमा पर रखे हुए सारी मैनुस्क्रिप्ट से लेके सोना इत्यादी सब चोरी करके लोग ले गए और ये विदेशियों ने सब भारत की टेक्नलोजी इत्यादी सब चुरा कर अपने नाम से वापे छाप रहे है अब आप देखिए वात विद्यसमुद्धेश में ये पंदरवे सूत्र में सभी 64 कलाओं का नाम पढ़िए गीदम यानि गाना वाद्यम यानि बाजा बजाना रित्यम यानि नाचना आलेक्यम यानि चितरकारी करना विशेश कच्छेद्यम भोजन के पत्तो को तिलक के आकार में काटना तांडू पूजन के लिए चावल तथा रंग विरंगे फूलों को सजाना पुश्पास तरणम घर अथुआ कमरों को फूलों से सजाना ये दिखी यहां पर जो ग्रिय डेकोरेशन है वो प्राचिनकाल में भी हुआ करती थी उस पर भी धियान दिया करते थे लोग दशन नव सनांग रागह कपडों शरीर और दातों पर रंग चड़ाना ये देखी कपडों शरीर और दातों पर रंग चड़ाने की बात शरीर पर रंग चड़ाना यानि टेटू और दंतों पर भी रंग चड़ाते थे इस प्रकार की भी कला उस समय लोगों को ज्यात थी यह दातों से हाती दंत इत्यादीव का भी प्रमाण माना जा सकता है आज भी हाती दंत इत्यादी ब्लैक मार्केटिंग में बहुत बिखते हैं तो इसका उपयोग प्राचिन काल में भी बहुत लोग करते थे साथ सच्चा इत्यादी सजावड में मनी भूमी का कर्म फर्ष पर मनियों को विचाना शयन का चनम शय की रचना उदका वाद्यम अनी को इस प्रकार पजाना कि उससे मुरज नाग के बाजे की ध्वनी निकले उदका खात जल क्रिडा करते समय कलात्मक डंग से छीटे मारना चित्रयोगा अनेक ओशदियो तंत्रो तथा मंत्रों का प्रयोग करना मालय अग्रथन विकलपा विभीन प्रकार के मालाय गुंधना अब दिखी मालाओ को गुंधनी के लिए सुई की आविशकता पड़ती है और जो बिना सुई के माला गुंध के दिखा सके ओ दिखा देना शेखर कापीड योजनम आपिठकम तथा शेकरक नाम के शेर के आविशनों को शरीर के सही यंगों पर धारण करना इपगड़ी त्यादी गवर्णन ने पत्थे प्रयोगा अपने को या दूसरे को सुंदर कपड़े बनाना करण पत्र भंगह शंक तथा हाती दंद से विभीन आविशनों को बनाना ये देख विभीन दरव्यों को मिलाकर सुगंद तयार करना ये पर्फियूम और सुगंदित रसों से तयार किये गए इत्र इत्यादी का वर्णने भूजन योजनम आवशनों में मनिया जड़ना ये जो एलरीस पर जो मनी जड़ रहे हैं उसका प्रमाने एंद्र जाल योग एंद्र उप्योग करके चानके ने अनेक विलासी राजाओं को मरवाया था और इसका गलत उप्योग करके वेद विरुद कारे भी अनेक राजाओं ने किया है हस्त लागवम हाथ की सफाई ये सारे जो ट्रिकी चीज करते हैं जादुगरी इत्यादी वो समय पे हुआ करते थे प्रकार के जूसे सरसित्यादी का निर्मान सुचीवान करमानी जाली बुनना पिरोना और सीना ये देखिये स्टिचिंग के प्रमान सूत्र ग्रिडा मकानों पशुपक्षियों तथा मंदिरों के चित्र हाथ के सूत्म से बनाना विनाड मरू वाद यानी वीना डमरू पुल्याने का भी एक चलन था आरेवर्द के इतिहास में प्रतिमाला अंत्याक्षरी प्रतियोगिता का कोशल तो ये अंत्याक्षरी इत्यादी भी प्राचीन का अलसे लोग खेल रहे हैं दुरवाचक योग ऐसे श्लोक कहना जिनके उच्चारन तथा अर्थ दोनों कठीन पुस्तक वाचनम किताब पढ़ने की कला बीना पुस्तक की पुस्तक वाचन के से होता ये भी बता देना यानि पुस्तक हुआ करते थे कागज चित्यादी के खोज पहले हो चुकी है नाटका ख्याई का दर्शनम नाटको तथा एतिहासिक कथाओं के वारे में जानकारी य प्रेत और सरकंडे आधी की वस्तुए बनाना ये त्रिपूरा इत्याधी में जो इससे वस्तुए बनते हैं उसी कला का यहां पर वर्णने तक्ष कर्मानी सोने चांदी के गहनों तथा बर्दनों पर विभिन प्रकार की नकाशी तक्षणम बढ़ाई गीरी वास्तु विद्या घर का निर्मान करना ये यहां पर इंजिनेरिंग और बिल्डिंग प्लैनिंग देखिए रूपे परिक्षा मनियों तथा रतनों की परिक्षा कैसा किया जाए धातु वाद धातुओं को मिलाना तथा उनका शोधन करना ये देखिए यहां पर मेटलरजी टिस्ट और एक्स्ट्रेक्शन इत्यादी के प्रमाण स्पश्डूप से देख लीजिए ये विद्या भी भारत में मौजूद थी इसे अंग्रेजों ने सब नश्ट कर दिया मनी रागा कर ज्यानम मनियों को रंगना तथा उन्हें खानों से निकालना ये माइनिंग का प्रमाण है व वर्णन भी हमारे भारत में था मेश कुकुट लावक युद्विधी भेडा मुर्गा तथा लावकों को लड़ाना सुखसारी का प्रलापनन तोता मैयना को पढ़ाना तोता मैयना को भी अपने मरुरंजन के लिए पढ़ाते थे प्राचिनकाल में उत्सादने संवाने की मालिश करने की कला अक्षर मुष्टिका कथनम सांकेतिक अक्षरों के अर्थ की जानकारी प्राप्त कर लेना मलेची तावी कलपा गुप्त भाषा विज्यान देश भाषा विज्यानम विभिन देशों की भाषाओं की जानकारी ये देखी विभिन देशों की भाषाओं की भी जानकाली रखना ये हमारे भारत में कला थी लेकिन ये आज के पंडों ने इस सारी कला को नाश कर दिया ये पुराणा से पूर्व यहां पर कला थी मौजूद थी पुश्पश शकटिका फूलों से रथ काड़ी आधी बनवाना निवित जयानम शकुन विचार यंद्र मा अपने रखने वाले यंदर यहां पर बना करते थे यह दीख ली जिहां पर प्रमान महराचा भोज के काल में ऐसे रोबोट्स थे जो स्वचाली थे अपने से अपने आप कारे करते थे धारण मात्री का स्मरण शक्ती बढ़ाने की कला यहां इंटेलीजन्स बढ़ाने की भी कुछ कलाएं मौजुद थी जिससे यहां के लोग अपनी इंटेलीजन्स बढ़ा लेते थे समपाठ्यम किसी सुने हुए अधुअ पड़े हुए श्लोग को जियों का त्यो धोराना मानसी कावे कृया, विक्षिप्त अक्षरों से श्लोग बनाना अधिधान कोश, शब्द कोशों की जानकारी चंदो जियानम, चंदो के बारे में जानकारी क्रिया कल्ब कावया लंकार की जानकारी छाली तक योग बहु रूपिया पन यानि वेश बदलने इत्यादी की जो विद्या थी वस्त्र गो बनानी छोटे कपड़े इस प्रकार पहने की वह बड़ा दिखाई दे तथा बड़े कपड़े इस प्रकार पहने की वह छोटा भाइदे दियूत विशेश है विभीन प्रकारी की दियूत क्रियाओं कि कला दियूत जो है वह जुए को कहते हैं और जिस भी खेल में आप दाओ पे चित्यादी लगाते वही दियूत क्रिडा हो जाती है आकर्श क्रिडा पासा खेलना इसमें कांधार राज शकुनी पारंग विद्याएं आचार शास्त्र जीतने की टैक्टिक्स यहाँ पर दूसरी बार भी रिपीट किया है विजय की नम विद्यानाम जयानम विजय दिलाने वाली विद्याएं दथा आचार कोटिलिक का शास्त्र ये कोटिलिक है बाद में लिखा गया गरंद है वियायाम के बारे में जानकारी जो योग ब्रणायम इत्यादी और दंडबैटक इत्यादी के अनेक वियायाम के भारती एक कला जो निर्मित थी जो कलरी पयाटू इत्यादी युद कला थी मल विद्या कुष्टी इत्यादी वो सब के सब हमारे प्राचीन व्यायाम के अंतर गता जाते हैं तो ये है 64 कलाएं तो प्राचीन काल में नीडल्स थी उसी से हमारे भोजबत्र पामलीवस गुन्था करते थे और सिले हुए कपड़ी भी छोटे बच्चो इत्यादी के लिए बनाया करते थे ये सबी प्रमानों से हमने सिदु कर दिया अब आगे देखिए अब देखिए मित्रो महाभारत काल में दरपन और उपनेत्र के प्रमान मित्रो ये जानकारी सबी वामपंतियों के लिए अस्चर युक्त होगी क्योंकि अब हम आपको महाभारत काल में स्पेक्टेकल्स या चश्मे का प्रवाण देने वाले महाभारत काल के लोग चश्मे इत्यादी का भी उपियोग करते थे इससे पहले आप वामबंथी लोग क्या पढ़ाते हैं ये देखिए तेरवी शताबदी में हुए इटली में साल्विनो डी आर्मती इनको लेंस और चश्मे का आविशकारक माना जाता है आप सबको पुस्तकों में यही पढ़ाया जाता आ रहा है चश्मे उपनेत्र इत्यादी का भारत से कोई लेना देना नहीं है ये इटली से आविशकार हुआ ये एक मित्रो सफेद जूट है ये पूरे विश्व ने भारत से उपनेत्र और लेनस इत्यादी की सिक्षा प्राप्त की है इसका प्रमाना माभारत से देखिए माभारत के शांति पर्व अध्याए 202 शलोक नमबर 23 चलम यथा दृष्टी पतम परहिती ये वाला शलोक देखिए इसका अर्थ देखिए जैसे शिग्रगामी नौका पर बैठे हुए पुरुष की दृष्टी में पार्शोवरती वरिक्ष पीछे की और वेग से भागते हुए दिखाई देते हैं ये रिलेटिव मोशन की बात है उसी प्रकार कुठस्त नेर विकारी आत्मा बुद्धी के विकार से विकारवान सप्रतीत होता है एवं जैसे चश्मे या दूरबीन से महीन अक्षर मोटा दिखता है और छोटी आकरिती बहुत बड़ी दिखाई देती है उसी प्रकार सूक्ष्म आत्म तत्व भी बुद्धी विवेक समू शरीर से सयुक्त होने के कारण शरीर के रूप में प्रतीत होने लगता है अब यहां देखिए निलकन टीका पर यह 23 वी का बहुत बड़ा अर्थ किया है यहां आप स्पश्रूप से तत्र यथा उपनेत्र दरपन योर पाय अक्षर स्थोल्यम यहां पर स्पश्रूप से आप उपनेत्र और दरपन शब्द देख सकते हैं अर्थात सूक्ष्म अक्षर जो पुस्तक में लिखे गए होते हैं उसको बड़ा करके दिखाता है ऐसा उपनेत्र का यहां पर वर्नन आया है यानि स्पश्रूप से यहां पर हमें पुस्तक पढ़ने के लिए चश्मे और उपनेत्र का प्रमान हमें मिल जाता है तो आज से आपको कभी भी कोई कहे कि चश्मे और स्पेक्टेकल्स का सबसे प्रथम आविश्कार इटली में हुआ था और यहां पर किसी को इसका जयान नहीं था तो उनका आप इस प्रमान से खंडन कर सकते हैं और यहां मैं आपको English Translation भी भी दे देता हूँ यह भी आपके काम आ सकता है यहां पर स्पेक्टेकल्स और मिरर का यहां पर प्रमान आप देख सकते हैं और इसकी टिपपनी में भी लिखा है तो यह आप English Translation भी उन्हें दिखा सकते हैं तो मित्रो आज से कोई भी आपसे कहे कि स्पेक्टेकल्स विदेशियों की देन है तो उसे मना करना और इसे इन सारे प्रमानों को दिखाना और आज आपको यह वीडियो देख कर कैसा लगा यह आप हमें कमेंट में बता सकते हैं तो मित्रो आज के लिए इतना ही वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेर कीजिए अपने सभी मित्रो और सोशल मेडिया प्लैटफॉर्म्स पे इसे शेर करिए चैनल को सब्सक्राइब ने कि अब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी प्रकार से आरियों का इतिहास यहाँ पर क्रम बई क्रम हम बताएंगे आगे और भी आने का नेक भ्रांतियों का निवाराण किया जाएगा तो इसी के साथ मित्रो जल्द मिलते हैं पार्ट टू वीडियो के साथ तब तक के लिए आज्या दीजिए नमस्ति जी